अफगानिस्तान में फसे भारतियों को निकालने के लिए एक बार फिर वायू सेना के C-17 विमान को काबूल भीजा जा सकता है इसके लिए भारती अधिकारी अमारिका के संपर्क में है फिलाल काबूल एरपोर्ट का नियंतरोण अमारिका के पास है सूत्रों के बताबिक ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि अगले 22 घंटे में काबुल एरपोर्ट पर यात्रे विमानों की भी आवजा ही शुरू हो सकती है संभव है कि नागरी कुडानों की बहाली से पहले आज भारत काबुल एरपोर्ट पर मौजूद अपने नागरी को और वीजा धारकों को सुरक्षित निकालने के लिए विशेश विमान भेज़ेंगे विदेश मंतरी एज़ शंकर ने कहा कि भारत सरकार अफगानिस्तान के अहलागा पर पूरी तरह से नज़र बनाए हुआ है और वहां से भारतियों को निकालना सरकार की पहली प्राथ मिकता है तालिबान को लेकर अफगानिस्तान में खौफ का महौल बना हुआ है तालिबान पर लगाम कसने के लिए अमारिका के बाद अंतराष्ट्रे मुद्रा कोश ने अफगानिस्तान सरकार के 4.6 अरब डॉलर के रिज़र को ब्लॉक करने का ऐलान किया है इससे पहले अमारिका ने अफगानिस्तान का 9.5 अरब डॉलर का रिजर्ब फ्रीज कर दिया था भारत सरकार की ओर से भारतियों नागरी को सुरक्षित निकालने की कवायद भी तेज हो गई है भारतियों को निकालने के लिए एक बार फिर से वायुसेना के C-17 विमान को काबूल भेजा जा सकता है इसके लिए भारतिया अधिकारी अमारिका के लगातार संपर्क में है फेलाल काबूल एरपोर्ट का नियंतरण अमारिका के पास है सूत्रों की माने तो ऐसे संकीत मिल रहे हैं कि अगले बहुत कर घंटे में काबुल एरपोर्ट पर यात्रे विमानों की आवजा ही भी शुरू हो सकती है संबब है कि नागरी कुडानों की बहाली से पहले आज भारत काबुल एरपोर्ट पर मौजूद अपने नागरी को और वीजा धारकों को सुरक्षत निकालने के लिए विशेश भिमान भेजे विशेश मंत्री एस जोईशंकर ने कहा कि भारत सरकार अफगानिस्तान के हालात पर पूरी तरह से नजर बनाये हुए है और वहां से भारतियों को निकालना सरकार की पहली प्राथ मिक्ता है हमारे साथ फोन लाइन पर डॉक्टर रमेश ठाकोर वरिश्ट पत्रकार जोड़ चुके हैं सर आपका बहुत बहुत स्वागत है एमेच्वन प्राइम पर जी नमस्कार सर आपसे जानना चाहेंगे जो सारा के आलात अफगानिस्तान में है पूरी दुनिया जान रही है तस्वीरे हम देख रहे हैं लेकिन पहली प्रात्मिक्ता भारत सरकार की वहाँ जो फसे भारतिया हैं उनको निकालना और क्या इसके लिए कितनी तेजी से ये काम चल रहा है जब किसी भी कंट्री में या किसी जगे पे कोई इस तरह की कोई मानमिये जो गटना रखती हैं तो उसमें सबसे पहला धर्म होता है वहां का दूताबास जो है ताला मारके वह तारे भारत आच चुके हैं यह बहुत गलत है यह किसमें उनको इजाज़ती जिए जो विज़ेस मंत्री उन्होंने गई या सेंटल गुर्मेंट से उनको इजाज़ती अगर दी गई तो बहुत गलत दी गई है दूताबास तब तक बंद नहीं होना चीए बहुत तक तब तक वहां ताला बंदी होना चीए जब तक बहुता अंतिम भारतिये नागरिग सकुसल भारत नाजाए लेकिन ऐसा नहीं हो पाया मुझे लग रहा है 35 अंदर का और हर बारत का कोई ना कोई ना कोई नागरिग कारे कर साय अब यह कोई काम करना कोई काम कि यह बड़ा दुख वाली बात है कि तालीवानियों ने कल नहीं प्रेस कॉंफरेंस करके यह तो कह दिया कि हम सरकार बढ़िया से चलाएंगे और पांती प्रे तरीके से काम करेंगे लेकिन उसके उन्हें कुछ घंटों के बाद में जो तस्वीर आ रही है मैलाओं के साथ मे जिस तरीके से पतारना उन्होंने सुरू कर दी है तो मलब वो जो द्रस है जो आखों के सामने से जो तस्वीर गुजर रही है वो तेकी नहीं जा रही है इस लिया से गर हम कनेक्स करें हमारे भारतिये लोगों को देखो यह जब चाहीं रहे कि तालीवान हमेसा सिकों और हि जो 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 पता चलाता कि यह भारत से विलाउन करता है तो उनके बौडी के साथ में किस तरीके से अमानी में वैभार किया जो हम सब लोगों ने देखा और अमेरिका की रिपोर्ट पर जो बताती है वो बिल देहनाने वाली है मुझे लग रहा है हमारा दूटा वासत थोड जिदा होना चाहिए था जब तक अंतिम भार्के वहां से निकल के दिली या हिंदुस्तान की सजमी पर नहीं आ जाता तब तक मुझे लग रहा है इनको बहां से आने का फैसला नहीं दिया जाना चाहिए तो कहीं ना कहीं यह उन भार्कियों के लिए उमीद की किरण है जो जिस दिन वको पहले वेंद्र करते हूथ मोह उन्यद कान्यों जाले जाएक तो ओनी वाहन से भी जु कारों में वहां अन्यमित वहां पे तो एक तिकत्र कैसे किया जाएगा उनको आंटेपाई कैसे है जाए am लेकिन लाइगा जिस पे क्योंकि काबुल एरपोर्ट पे जो तस्वीर है आपके एस्टिन पे दिखाई जे रही है ये महौन बना हुआ है और कल साम से जिसमें भी तालीवान लड़ाकू है उन्होंने चारों तरस से गेर लिया जो भी वहाँ पे जा रहा है उनको रोका जा रोकने के बाद में सबसे पूछता आच होती है और गाली गलोज भी वह तालीवानी करते हैं तो खुदाना खास्ता अब ही एस्टिन अगर आती है तो मुझे लग रहा है तो जो अच्छे हुए भारतिये वह कैसे आपाएंगे कैसे काबुल एरपोर्ट तर जा पाएंगे और कैसे महां से उडान भरके यहां पर आजाएंगे तो मुझे लग रहा है अब बहुत कटनाईयों का समय स्टार्ट होने वाला है इससे मुझे लग रहा सरकार को थोड़ा सा एक और एक सथा दिखानी चाहिए लेकि सथा दिखाने वाली पाप आजाती है तो सरकार किसे सं नहीं है तो मुझे लग रहा कुश्पू बड़े एक आने वाले जो समय है दो-चार दिनों का बहुत दुख़ाई होने वाला है और भगवान ना करे कि हमारा कोई भी भारती वहां पे फसा हो उनके साथ में कोई भी ऐसी घटरा घटे जो अपरिये हो और किसी भी तरीके से सरकार को इस समय बहुत हतकता के साथ में हर एक वारतिये को सकुसल बतन वापसी करें हम यह उमिर लगा रहे